Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ potato kabab recipe. एक और पोटैटो से बनाएंगे इस बेहतरीन कबाब की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। सबसे पहले यहाँ पे मैंने ली है बॉयल पोटैटो और पोटैटो को ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ली है three medium size potato. Potato को ग्रेट कर लेना है। जितनी कबाब आपको बनानी है ना उसी के हिसाब से पोटैटो लेना है। तो यहाँ पे थ्री पोटैटो के साथ बाद में अंडा यूज़ करेंगे। एक बाउल में लेंगे capsicum, two colours of capsicum यहाँ पे मैंने ली है, साथ में ऑनियंस ली है और इसी के साथ धनिया पत्ता। साथ में यहाँ पे मैंने ली है अंडा और यहाँ पे दो बॉयल अंडा मैंने ली है। अंडा को भी ऐसे ही ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पे थ्री पोटैटो के साथ दो अंडा मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। अंडा ग्रेट करने के बाद यहाँ पे ऐड करेंगे वन टीस्पून सॉल्ट, इसी के साथ साथ हाफ टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon cumin powder, one teaspoon chilli flakes और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून। साथ में यहाँ पे ऐड करेंगे चीज़। यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ यूज़ की है। साथ में एक पैकेट मैगी मसाला ऐड करेंगे और फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला के साथ वेजिटेबल्स अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगी तब हम यहाँ पे बॉयल पोटैटो ऐड करेंगे। मसाला अगर आप अच्छे से मिक्स करेंगे तो पोटैटो के साथ ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पे पोटैटो को ग्रेट करके डालें, इसमें ये बहुत ही अच्छे से मैश हो जाती है। पोटैटो की इस कबाब की रेसिपी को अगर आप फ्रोज़न करके फ्रिज में रखना चाहते हैं तो भी आप रख सकते हैं और फ्राई करके जब भी मन आप खा सकते हैं। तो इस प्रोसेस को करके आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। जैसे इसे ब्रेड क्रम्स लगा के फिर आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। तो ये जो आलू का मसाला है वो रेडी है। अब क्या करना है, यहाँ पे लेना है स्टिक। यहाँ पे मैंने स्टिक ली है जिसमें कबाब की शेप देने के लिए आप कोई भी शेप में इसे फ्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कबाब का स्टिक ली है और कुछ इस तरीके से कबाब की जैसी इसकी शेप देंगे, देखने में भी अच्छी लगेंगी कबाब जैसी और खाने में भी बहुत ही बढ़िया होते हैं। सेम प्रोसेस में ऐसे हर एक कबाब बना लेंगे। अगर आप फ्रिज में इसे रखना चाहते हैं तो यहाँ पे ब्रेड क्रम्ब की कोटिंग अच्छे से कर ले और उसके बाद कोई भी एयर टाइट थैली या एयर टाइट बॉक्स में भर के रखे, आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसे मैंने बना ली है। अब यहाँ पे एक बाउल में लेंगे मैदा। यहाँ पे मैदे के साथ थोड़ी सी नमक डालेंगे और पानी डाल के एक बैटर बना लेंगे। बहुत ज़्यादा पतली बैटर नहीं होंगे तो पानी थोड़ा ध्यान से डालें। एक बार में ज़्यादा पानी ऐड ना करें, थोड़ा सा पानी डालें और मिक्स करें, फिर थोड़ा और पानी ऐड करें।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैदे की बैटर रेडी है। मैदे की बैटर में इस कबाब को डिप करना है कुछ इस तरीके से। अच्छे से मैदे की कोटिंग कर लेना है। यहाँ पे मैदे की जगह आप अंडा से भी कोटिंग कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से कोटिंग करने के बाद यहाँ पे मैंने ली है ब्रेड क्रम्स और ब्रेड क्रम्स से इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। और फिर यहाँ पे ऐसे ही ब्रेड क्रम्ब की कोटिंग करने के बाद आप इसे फ्रीज़ में फ्रोज़न करके भी रख सकते हैं। और जब कभी भी आपको फ्राई करने का मन है आप टेन मिनट्स पहले फ्रिज में से बाहर करें और फिर आप इसे फ्राई करके इंजॉय करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसे अच्छे से मैंने इसकी कोटिंग कर ली है। अभी ये बिल्कुल रेडी है फ्राई करने के लिए। कबाब potato की आपने बहुत तरीके से potato की स्नैक्स पकोड़ा बनाए होंगे, लेकिन इस तरीके से एक बार बना के देखिए, बहुत ही ज़्यादा उम्दा लगते हैं और टेस्ट इसकी बहुत ही बढ़िया होते हैं। हर एक साइड अच्छे से पलटते हुए इसे फ्राई कर लेंगे। जैसे इसकी कलर गोल्डन आ जाएगी इस ऑयल में से निकालेंगे। गर्मा गर्म सॉस के साथ सर्व करें। ये कबाब खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे बस ऐसे ही हर एक कबाब फ्राई कर लेना है और उसके बाद इसे सर्व करना है। आज की इस कबाब की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। ऐसी इजी और टेस्टी रेसिपी देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।